Hi guys, welcome to creating wealth. तो प्रीवी स्पेशलिटीज़ के जो हैं इस बार क्वार्टर Results कैसे आते हुए दिखे एक बार देख लेते हैं। दो रुपये का इस बार डिविडेंड भी दिया है और अगर इनकम की बात करें क्वार्टरली तो यहाँ पे देखेंगे तो तीन सौ पिचासी करोड़ की जो है इनकम होती हुई दिख रही है इस वाले क्वार्टर के अंदर। प्रीवियस क्वार्टर में चार सौ पाँच करोड़ की जो है इनकम थी। तो वहाँ से अगर देखेंगे तो इनकम में हल्का फुल्का जो है डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। और प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर जो इनकम थी वो थी थ्री फिफ्टी सेवन, तीन सौ सत्तावन करोड़ की। तो वहाँ से हल्का फुल्का जो है अपसाइड देखने को मिल रहा है। वो बात ठीक है, चलो हजम हो रही है, लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या आ रही है आप ये देखें, तीस करोड़ का प्रॉफिट रह गया है just only year on year level पे देखेंगे तो क्वार्टरली बेसिस। तो क्योंकि प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर साठ करोड़ का प्रॉफिट था, वहाँ से जस्ट ओनली तीस पर तीस करोड़ का प्रॉफिट रह गया है, इसलिए आज जो है कहीं ना कहीं डिक्लाइन देखने को मिला है स्टॉक के अंदर। और पॉसिबिलिटी है कि अगर ऐसा ही प्रॉफिट आगे अगर कंटिन्यू रहा क्वार्टर वन के अंदर तो आप देखेंगे थोड़ा बहुत और डिक्लाइन जो है स्टॉक के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर बात करें क्वार्टर क्वार्टर लेवल पे तो पच्चीस करोड़ का प्रॉफिट के सामने तीस करोड़ का प्रॉफिट है, तो अपसाइड है थोड़ी। लेकिन ये कहीं ना कहीं जो है एक चिंता वाली बात है कि इतना प्रॉफिट में जो है डिक्लाइन, तो आगे कहीं ऐसा तो नहीं कि ये जो है प्रॉफिट और गिरने वाला है। अब यहाँ पे अगर बात करें F Y twenty one to F Y twenty two, position यहाँ भी ख़राब देखने को मिल रही है। हालांकि इनकम ठीक है, बारह सौ छियानवे करोड़ की इनकम है, जबकि इस बार जो है इनकम होती हुई दिख रही है चौदह सौ छत्तीस करोड़, तो इनकम में जो है अपसाइड है। लेकिन प्रॉफिट में देखेंगे ना तो ये जो प्रॉफिट जो डिक्लाइन जो आता हुआ दिखा है प्रीवियस दो क्वार्टर के अंदर, एक ये वाला क्वार्टर और प्रीवियस क्वार्टर के अंदर, उसकी वजह से यहाँ पे आप F Y twenty one to F Y twenty two भी पोजीशन जो है डाउन जाती हुई दिखी है। एक सौ सत्रह करोड़ के प्रॉफिट के सामने प्रॉफिट रह गया जस्ट सत्तानवे करोड़। तो प्रॉफिट जो है, जो ईयरली जो प्रॉफिट जो ट्रिपल डिजिट के अंदर जो आ रहा था वो प्रॉफिट रह गया अब डबल डिजिट के अंदर। तो यहाँ पे क्या है कि अच्छा खासा डिक्लाइन आप स्टॉक के अंदर आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है आपको, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पे अलर्ट रहो इससे। तो यहाँ पे क्या है कि आप ये देख ही रहे हो स्टॉक में जो इस समय आज जो डिक्लाइन जो देखने को मिल रहा है, खासकर वो इसी वजह से है। दो रुपये का इस बार जो है, हालांकि इन्होंने डिविडेंड भी दिया है। एक बार चार्ट पैटर्न भी देख लेते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर एक अच्छा खासा प्रॉफिट और अब की बार फिफ्टी परसेंट का कट अचानक, तो इतना जो है डिक्लाइन हजम करने वाली बात नहीं है। और F Y twenty one to F Y twenty two भी पोजीशन डाउन है, तो कहीं हजम नहीं हो रहा, वही जो है मार्केट को भी हजम नहीं हो रहा है, मार्केट इसीलिए जो है इसको गिराने में अब लगी हुई है। और स्टॉक ने जो है अपना एक रेजिस्टेंस नीचे की तोड़ी दी अठारह सौ सत्तर अस्सी रुपये वाली, वो तो तोड़ के नीचे आ गई सौ रुपये और नीचे साढ़े बाईस सौ रुपये तक स्टॉक जो है जंप ले चुका है। यहाँ पे अब कहीं ना कहीं करेक्शन अब होनी बिल्कुल निश्चित है। अगर ये स्टॉक यहाँ पे भी अगर इस वाले सपोर्ट को भी अगर ब्रेक करता है जो सत्रह सौ अस्सी जो इसने लगाया है, और वो ब्रेक अब होना है जैसा स्टॉक का चार्ट पैटर्न जो बन रहा है, तो ये स्टॉक यहाँ से पंद्रह सौ पचास रुपये तक जो है एक तरफा खिसकता हुआ दिख सकता है।
और मुझे लगता है ये 1550 पे भी नहीं रुकेगा। अगर इसी तरीके के रिजल्ट अगर कंटिन्यूएशन में आने वाले टाइम में भी आते हुए दिखे तो ये यहाँ भी नहीं रुकने वाला है, फिर ये रुकेगा करीब बारह सौ, ग्यारह सौ, बारह सौ रुपये के पास जाके। बहुत अच्छा खासा हाइक है, तो देखने वाली बात होगी कि स्टॉक किस तरीके से जो है इस पर बिहेव करता हुआ दिखेगा और ये नेक्स्ट वीक जो है कहीं ना कहीं पता लग जाएगी कि स्टॉक जो है कहाँ पे जाना है वाला है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से तो जो है फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। होल्ड का भी अभी मैं नहीं कहूँगा क्योंकि यहाँ पे पहले ये क्लियर होता हुआ दिखे कि आने वाला क्वार्टर कैसा रहने वाला है या एक दो क्वार्टर कैसे रहने वाले हैं, उस पर जो है डिपेंड करेगा, कहीं ऐसा ना हो इसका डब्बा गोल हो जाए। तो यहाँ पे बेसिकली अगर मुनाफा बन भी रहा है तो बेसिकली निकल भी सकते हो या मतलब अपनी पोजीशन हल्की भी कर सकते हो। तो अपना भी एनालिसिस हालांकि एक बार जरूर कर लें, उसके बाद इस स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। इंट्रिंसिक वैल्यू वैसे बहुत बड़ी, बहुत जो है इसकी हाई चल रही है इस समय। Thank you for watching this video.